नमस्कार दोस्तों, मैं Muneesha Muneesha fashion hub boutique से welcome back to my channel. आज दोस्तों हम बनाएंगे full plate panjabisuits। Full plate panjabisuits की कटिंग कैसे होती है वो हम आपको दिखाएंगे। ये है लाइनिंग और अस्तर। जैसे कि मैं हर वीडियो में बताती हूँ, कुछ लोग इसको अस्तर बोलते हैं, कुछ लोग इसको लाइनिंग बोलते हैं। हम इसको लाइनिंग बोलेंगे। तो अब हमने इसको पूरा प्रेस कर लिया है। अच्छा दोस्तों, एक और बात जो मुझे आपको बतानी है, लाइनिंग कट करने से पहले, प्रेस करने से पहले इसको तिरछा खींचा जाता है। एक साइड से इधर से पकड़ेंगे हम और दूसरी साइड से इधर से पकड़ेंगे हम। फिर इसको ऐसे पूरा दूसरे कोई भी घर में होगा उससे खिंचवा लो, एक साइड से खुद, एक साइड से दूसरे को पकड़ाओ और फिर एक हिस्सा ये पकड़ो, इसके अपोजिट दूसरा हिस्सा पकड़ो, फिर ऐसे पकड़ के पूरी लाइनिंग खींचनी है। उसके बाद प्रेस करना है, ताकि जो इसका बाना होता है दोस्तों, जैसे ये इसकी बुनती होती है और वॉशिंग के बाद हम इसको वॉश करते हैं तो वो अड्डी हो जाती है। जैसे हम इसमें खिंचाव लगाते हैं तो वो बिल्कुल सीधी आ जाती है और इसमें कान कम निकलती है। इसलिए हमें लाइनिंग को खींचना ज़रूरी होता है। बाकी ये बात सबको पता होती है, लेकिन जो बिगिनर है उनको नहीं पता होती है। लाइनिंग हमेशा वॉश करके लगानी चाहिए और लाइनिंग को खींचना चाहिए पहले, प्रेस से पहले, वो बिल्कुल सेट बैठती है। अब हम पहले लाइनिंग कट करेंगे, तो मैं नाप लिखवा देती हूँ। ये देखिए, जो हम आज बना रहे हैं, फुल प्लेट बना रहे हैं, वो थोड़ा हैवी साइज है, डबल एक्सल। चेस्ट हमारी है 47 और वेस्ट कमर हमारी है 45, 45। हिप हमारी है 52, बावन। अब हम फिर हम इनका करेंगे 1/4। हाफ इनका होएगा, हाफ भी चलो मैं बता देती हूँ, पहले हाफ ही बता देती हूँ कि हाफ कैसे होगा। हाफ करेंगे हम, चेस्ट का करेंगे 23 एंड हाफ और कमर का करेंगे हम 22 एंड हाफ, हिप का करेंगे हम 26। जो ये वाला नाप है इसका उठाएंगे हम 1/4, जो ये वाला नाप है दोस्तों, ये फुल नाप है, इसका हम वन फोर्थ उठाएंगे। ये हाफ हाफ लिखा हुआ है तो हम इसका उठाएंगे वन फोर्थ। अब इसका वन फोर्थ क्या होगा ये देखिए, इस ये देखिए, अब मैं इसका बताती हूँ वन फोर्थ। इसका वन फोर्थ होगा फोर्टी सेवन को आएगा ग्यारह पॉइंट सेवन फाइव, यानी कि पौने बारह। और फोर्टी फाइव का होगा भाई ग्यारह पॉइंट टू फाइव, यानी कि सवा ग्यारह। और हिप का कितना होगा थर्टीन, तेरह। ये पॉइंटों में नहीं आया, तो अब हम पूरी कटिंग ऐसे ही करेंगे, पौने बारह, सवा ग्यारह और हिप तेरह। आप प्लेट्स देख रहे हो तो प्लेट्स वाली फुल वीडियो ये एक बार नोट कर लीजिए ताकि आपके लिए इजी हो जाए। एक बार दिमाग में मेजर ज़रूरी होता है कि मेजर कितना है। बाकी हम डाल रहे हैं फुल प्लेट, फुल प्लेट डाल रहे हैं तो इनके फुल प्लेट तैयार, जो तैयार हैं वो बारह इंच पर हैं। तो हम कटिंग कैसे करेंगे, कटिंग करेंगे हम इसकी साढ़े बारह पर। दोस्तों जो इनकी प्लेट है फ्रंट वो बारह पर तैयार है और हम कटिंग करेंगे साढ़े बारह पर। उम्मीद करती हूँ आपको सब समझ में आता होगा। अच्छा, जैसे कमेंट आते हैं दोस्तों तो चेस्ट के बारे में पूछते हैं कि साइज़ ये है, थोड़ा ये लिखा करो ना कि हाफ है या वन फोर्थ है, ताकि मैं आपको अच्छे से बता सकूं। जैसे कल कमेंट आया था, मुझे लगता है उन्होंने बोला था कि अट्ठाईस तीस जिनकी फिटिंग है तो हमें उनका कैसे आ, कैसे नेक का पूछा था उन्होंने कि कितना नेक लेना पड़ेगा। अब मुझे ये नहीं पता कि ना फुल है वो हाफ है या वन फोर्थ है, तो प्लीज़ ये लिख लिखिए आप कि आप वन फोर्थ पूछ रहे हैं या हाफ पूछ रहे हैं। बाकी अब हम करते हैं कटिंग। दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहे, वीडियो में अब आएगा मज़ा क्योंकि हम बना रहे हैं पंजाबी सूट फुल प्लेट। तो अब हम वीडियो में एंड तक बने रहेंगे, स्किप मत कीजिएगा, वीडियो पूरी देखना। हैवी साइज में हम फुल प्लेट डाल रहे हैं। दोस्तों जो स्लिम होते हैं उनका हर कोई बना लेता है, स्टिचिंग इतना बड़ा टास्क नहीं है, लेकिन एक पीस डिज़ाइनर बनाना और फिनिशिंग से बनाना वो एक बड़ा टास्क है। आप लोग भी कर सकते हो। एक जोश होश होना ज़रूरी है। एक जोश के साथ आज हम नई कटिंग करते हैं तो आपके अंदर भी वो जोश होना चाहिए जो मेरे अंदर है, तो आपके अंदर भी होना चाहिए। और हम जोश से अब करेंगे कटिंग।
तो लाइनिंग पहले हम कट करेंगे, अब हम लगाएंगे। जो बिगिनर है उनको भी समझ में आ जाएगा, लगातार जैसे अगर आप वीडियो देख रहे हो तो उनको भी समझ में आ जाएगा। अब हमारी हिप कितनी है दोस्तों? 26, 4 इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम। तो हम कटिंग कितने पर करेंगे? 30 पर। 4 इंच एक्स्ट्रा लेंगे, दो एक साइड दो एक साइड फिटिंग के लिए। तो हमारी जब भी सूट की हम कटिंग करते हैं तो हिप के अकॉर्डिंग जाते हैं दोस्तों। हिप कभी भी किसी की कम नहीं होती, चेस्ट से हिप ज़्यादा होती है या चेस्ट के इक्वल होती है। किसी किसी का नाप ऐसे होता है कि जितनी चेस्ट होती है उतनी हिप होती है, बट ऐसा किसी का नाप नहीं होता कि उनकी हिप कम हो। हिप हमेशा हर किसी की ज़्यादा होती है। ये हमारी बॉडी ऐसे ही होती है। तो अब हम ये कट करेंगे। ये हम बाद में बाजू में लगाएंगे। ये देखो दोस्तों, जब मैंने लाइनिंग का खिंचाव किया है, ये आपको नज़र आ रहा है, ये देखिए, जब मैंने लाइनिंग का खिंचाव किया है तो ये जितनी भी कान निकलनी होती है ऐसे निकल जाती है और हमारा सूट ऐसे इधर उधर नहीं घूमता। बिना प्रेस के हमें कभी कटिंग नहीं करनी चाहिए। अब हम इसको करेंगे डबल। देख रहे हो ना दोस्तों, ये करेंगे हम डबल। ऐसे डबल करके हम पूरा डबल करते हैं पहले इसको, फिर हम इसको डबल करके, ये आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये हमने ऐसे डबल किया, फिर हम इसको ऐसे करेंगे पूरा पूरा ऐसे करके। इसीलिए हम 1/4 पर कटिंग करते हैं। अब समझ में आ गया होगा ना कि 1/4 पर कटिंग क्यों करते हैं। अब जब हम इस फेस को खोल लेंगे, ये देखो खोला तो ये एक पीस निकलेगा, फ्रंट या बैक एक पीस निकलेगा। इसीलिए हम 1/4 पे कटिंग करते हैं, हाफ इधर और हाफ इधर फिटिंग का। तो ये हमारा कितना हो गया, 26। 13 इधर लगाएंगे ना हम, 13 पे निशानी लगाएंगे, 13 इस साइड, तो ये हमारा 26 हो जाएगा। एक दूसरे पेज पे हम ऐसे ही निशानी लगाएंगे। अब हम इसको बिछा लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने लाइनिंग को कर लिया है डबल। बंद साइड अपनी साइड रखना है, ओपन वाली दूसरी साइड रखना है। अब हम करेंगे शर्ट की कटिंग।
अब हम, मैं ब्लू चौक निकालती हूँ ताकि आपको नज़र आए। ये देखो, अब हम इसको, जो ये तिरछी है, हम इसको बिल्कुल लाइन से एक लाइन ड्रॉ करेंगे दोस्तों ताकि ये बिल्कुल इक्वल आ जाए। अब हम मेजर करेंगे, इससे ऊपर ही करेंगे। दोस्तों मैं आपको हर वो डिज़ाइनिंग में जो जो डिज़ाइनिंग होती है, स्टिचिंग में लगाओ आप, आपको पिक्चर ड्रॉ करना, इलिस्ट्रेशन से लेकर स्टिचिंग तक सब कुछ आपको फ्री में बताऊंगी। जैसे ही मेरे साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ते हैं उसी के अकॉर्डिंग हम क्लासेस शुरू करेंगे। क्लासेस के लिए मैं एक डेट फिक्स करूंगी, उसमें हर कोई डिज़ाइनर बन सकता है, हम भी अपना बुटीक का पीस तैयार कर सकता है। पूरा इंडिया, पूरा भारत एक ऐसा ऐसे मतलब सूट डाल सकते हैं जो कि बुटीक के रेडी किए होते हैं। हर मीडियम क्लास होगी, लो क्लासेस होगी, हम हर तक वो अपने डिज़ाइन पहुंचा सकते हैं, क्योंकि हर वो लेडी काम कर सकती है जो एक बुटीक में काम होता है। तो आप अपने हौसले और जोश के साथ तैयार रहिए। मैं आपको फ्री में हर वो छोटी छोटी चीज़, हर वो छोटे छोटे मटेरियल जो कि बुटीक में यूज होते हैं, जीरो से स्टार्ट करूंगी, लेकिन उन क्लासेस के लिए मैं डेट फिक्स करूंगी। बाकी आप अपना थोड़ा सा टाइम का रखिए, क्योंकि एक घंटे की क्लासेस होंगी तो वो सब कुछ आपको सिखाया जाएगा। आप लोग घर बैठे सब कुछ कर सकते हो, मैं कर सकती हूँ तो सब कर सकते हो। हम एक अच्छा ब्रांडेड पीस बना सकते हैं। तो दोस्तों हम निशान लगाएंगे हैवी साइज में एक इंच, जो कि हम बैक बड़ी कटिंग करते हैं उसके लिए लगाते हैं। ये ऊपर एक इंच हो गया। अब हम मेजर टेप रखेंगे नीचे, क्योंकि लेंथ यहीं से रखनी है और कम नहीं होगी। ये देखो हमने 45 लेंथ रखनी है और ये पूरा है। वैसे भी लाइनिंग एक इंच ऊपर आती है, ये फोल्ड होके 43 हो जाएगा। अब हम निशान लगाएंगे मेजर टेप को किया हमने सीधा, और हम निशान लगाएंगे। कितने पे निशान लगाना है दोस्तों? सात पे, पंद्रह पे, आपको याद हो गया होगा मुझे लगता है, बाईस पे, क्योंकि ये हैवी साइज है। हम चौदह पे भी कर सकते हैं, साढ़े चौदह पे भी कर सकते हैं, बट ये हैवी साइज है तो हम उसके अकॉर्डिंग ही निशान लगाएंगे। अब हम लाइन ड्रॉ करेंगे स्केल के साथ।
ये देखो, अब हम तीरे का निशान लगाएंगे। इसमें नेक देख लेते हैं, इसमें नेक कितना बना हुआ है। इसमें नेक बनाना है स्वीट हार्ट, बैक नेक रखा है इसमें सात। दोस्तों जो हम कटिंग कर रहे हैं इसका बैक नेक है सात और फ्रंट सवा सात। तो अब हम जो कटिंग करते हैं वो बैक के अकॉर्डिंग करते हैं, जिसका बैक गला डीप होता है तो हम उसके अकॉर्डिंग ही तीरा लगाते हैं। जो हमारे तीरे की कटिंग होती है बैक गले के अकॉर्डिंग होती है, ना कि फ्रंट। फ्रंट तो सात साढ़े सात से ज़्यादा डीप नहीं हो सकता, बट हम क्या करेंगे बैक के अकॉर्डिंग ही इसकी कटिंग करेंगे। तो बैक इसका सात है, अगर हम इसकी इसका तीरा काटेंगे सात, क्योंकि जैसे बुटीक के पीस बनते हैं तो वो भी सेट हो जाएगा, वैसे इसका तीरा कटेगा साढ़े छः। दोस्तों एक बात बताती हूँ मैं, छः पर भी इसका नेक बिल्कुल सेट बैठ जाएगा। वो क्यों होता है, जो डीप बनाते हैं ना गले वो फैल जाते हैं। अगर हम उसमें लगाएंगे अरे पट्टी तो क्या होगा, वो फैल जाएगा। बट बुटीक में ऐसा नहीं होता, हम फ्यूजिंग पेपर से पूरी पट्टी लगाते हैं, प्रॉपर काम करते हैं, जो कि नेक बिल्कुल भी नहीं फैलता। पर निशान लगाएंगे साढ़े छः का। ये देखिए, ये हमने साढ़े छः पे निशान लगाया है और नीचे भी हम ये सामना ज़्यादा डालते हैं, जैसे कि कल भी बात हुई थी। हम नीचे सात रखेंगे, एक इंच हम बैक का लेंगे। अब हम इसको हल्का सा कम घुमाएंगे क्योंकि ये चेस्ट में पूरा हो जाएगा। और ये हमारा बैक हो गया है, हम इसको राउंड में अब ये चीज़ देखिए दोस्तों, कैमरा इधर, ये देखिए आपको समझ में आ रही है, ये बैक है और ये फ्रंट फेस है। ये हमने एक इंच ऊपर लिया है बैक का। ये चीज़ मैं आपको समझाना चाहती हूँ। अब हम डाउन करेंगे, इसको हम डाउन करेंगे आधा या पौना इंच, तो हम इसमें पौना इंच लगाते हैं। ये हमने डाउन करना है, ये देखो ये हमने ऐसे डाउन किया है। अब ये बैक का है तो हम बैक का डाउन कैसे करेंगे? ये बैक है ना, तो हम बैक का जो हमने ये जो मेन निशान लगाया है हम इससे डाउन करेंगे। जब आप कटिंग करोगे ना, एक बार आप न्यूज़पेपर पे निशान लगाना तो आप बिल्कुल ओके से सीख जाओगे। ये देखो, अब ये इधर पौना यहाँ पर एक हो गया, तो हम इधर भी पौना इंची करेंगे। ये देखो, ठीक है दोस्तों, अगर हम ऐसे कटिंग करेंगे ना नेक फैलेगा, ना गला आगे जाएगा, ना पीछे जाएगा, बिल्कुल सेट आएगा। तो हम ऐसे कटिंग करेंगे। अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। चेस्ट हमारी कितनी है? पौने बारह। ये पौने बारह पे हमारा निशान आ गया। कमर हमारी कितनी है दोस्तों? सवा ग्यारह। तो हम कितने पे निशान लगाएंगे? बारह पे ही निशान लगाएंगे, क्योंकि ये फुल प्लेट है और प्लेट भी डालने हैं, फ्रंट में भी प्लेट डालेंगे, बैक में भी प्लेट डालेंगे, इसलिए हम इसको ज़्यादा मार्जिन रख के लेंगे। हिप तेरह ही लेंगे। हिप कितनी लेंगे हम? तेरह। अब प्लेट का नाम हम लेंगे इधर से ही, जो हमने फर्स्ट लाइन ड्रॉ की है। अब प्लेट कितने पर है? बारह पर तैयार है, तो हम कितने पर निशान लगाएंगे दोस्तों? साढ़े बारह पे। और कितने इंच का प्लेट डालेंगे? सात का डाल देते हैं, आठ का भी डाल देते हैं। अब हम लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हम डालेंगे साढ़े तीन, साढ़े तीन इंच, पौने चार पर भी हम डाल सकते हैं प्लेट। ये हम साढ़े तीन से एक एम एम ऊपर डालेंगे, साढ़े तीन से एक एम एम ऊपर। ये हमारी फ्रंट प्लेट होगी। मेरे पास कमेंट आया था दोस्तों पंजाबी कुर्ती, तो पंजाबी कुर्ती की कटिंग ऐसे ही होती है जिसमें फुल प्लेट फिटिंग होती है, वो पंजाबी कुर्ती होती है। तो ये हमने सेंटर की प्लेट डाल ली है। अब हम डालेंगे कमर की प्लेट। ये देखो, ये सब बिल्कुल सीधा सा फॉर्मूला है, अभी तक इसमें बिल्कुल सेटिंग आती है। वैसे तो प्लेट कोई कैसे डालता है, कोई घुमा के डालता है, कोई कैसे भी डालता है, पर आप लोगों को बिल्कुल नहीं घूमना है, बिल्कुल इजी है।
हैवी साइज है तो हम ढाई इंच लगाएंगे, नॉर्मल साइज में हम दो इंच लगाएंगे। तो ये देखो मैंने लगाया है ढाई इंच पर। अगर नॉर्मल होगा, यानी कि अगर मैं खुद में डालूंगी तो मैं दो इंच पे लगाऊंगी, हैवी साइज पे हम लगाएंगे ढाई इंच पर। ये हमने ढाई इंच पर निशान उठाया है। तो ये एक प्लेट डल गई हमारी, एक प्लेट ये आ गई है। अब एक प्लेट आएगी हमारी इन दोनों का सेंटर। अब इधर से हमने साढ़े तीन लिए, ये आनी चाहिए साढ़े चार या पौने पाँच पर भी हम निशान लगा सकते हैं। ये इन दोनों का सेंटर। अब ये देखो ये है ढाई इंच। अब इसका देखो सवा एक होगा। अब इसका सेंटर कौन सा बनेगा, ये बनेगा सवा एक, और इसके सेंटर से उठाएंगे हम जो हमारा आर्म होल है। ये देखो एग्जैक्ट साढ़े तीन है। ये देखो ये साढ़े तीन बैठ रही है। इधर से भी नाप लेते हैं। ये देखो नौ इंच परफेक्ट है, ये ये बिल्कुल परफेक्ट है। ऐसे हम प्लेट्स का निशान लगाएंगे। ये बिल्कुल ओके आते हैं दोस्तों प्लेट्स, आपको समझ में आ रहे हैं, ये प्लेट्स बिल्कुल ओके आते हैं डाले हुए। मैं तो ऐसे ही डालती हूँ। अब हम निशान लगाएंगे शेपर से, जैसे कि मैंने बोला हुआ है। ये अंदर की साइड हम अपनी तरफ करेंगे, शेपर को हम ऐसे रखेंगे ताकि कर्व में फिटिंग अच्छी आए। हिप का निशान हम स्केल से लगाएंगे ताकि सीधी बिल्कुल अच्छे से आए। बाकी जब इसमें हम प्लेट डालेंगे दोस्तों ये ज़बरदस्त सूट बनेगा, बड़ी अच्छी फिटिंग आएगी। अच्छा एक बात और मैं बताना चाहती हूँ आपको, वैसे सबको पता होता है, फिर भी मैं अपने अकॉर्डिंग जितना बता सकती हूँ तो मैं बताने की कोशिश करती हूँ। जैसे हम प्लेट डालते हैं, फुल प्लेट डाल लेंगे हम, ये हमारा बैक में भी निशान ऐसे ही उठ जाएगा, हम गरारी के साथ इनको निशान को उठा लेंगे।
तो दोस्तों हम जब बैक प्लेट डालते हैं और फ्रंट प्लेट नहीं डालते तब हम क्या करेंगे, पहले फिटिंग का निशान लगाएंगे, बाद में हम बैक प्लेट डालेंगे। अगर हम फुल प्लेट डालते हैं तो पहले हम प्लेट्स डालेंगे और बाद में फिटिंग लगाएंगे। अगर हम फुल प्लेट डालते हैं तो पहले क्या करेंगे, हम पहले प्लेट्स डालेंगे और बाद में हम फिटिंग लगाएंगे। अगर हम बैक प्लेट डालते हैं तो हम क्या करेंगे, पहले फिटिंग लगाएंगे और बाद में प्लेट डालेंगे। ये नोटिस करना। बाकी दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बीच में समझ में आए तो कमेंट कीजिए, कुछ पूछना है उसके लिए भी कमेंट कीजिए। अब हम करेंगे इसकी कटिंग। हिप भी हम तेरह इंच लेंगे, यहाँ से निशान लगा उठा लेते हैं। जितनी हिप होती है उतना घेरा होता है। ये निशान लगाया हमने। अब हम गरारी से ये होती है दोस्तों गरारी, ये देखो बीस पच्चीस रुपए की आ जाती होगी ये। ये हम ऐसे निशान उठाएंगे, दोनों बैक में भी जाएंगे और दूसरी साइड भी इक्वल आएंगे। फिटिंग का निशान उठाएंगे हम। ये देखो, अब हम करेंगे दोस्तों इसकी कटिंग। ये देखिए दोस्तों हमने कटिंग की है। अब हम करेंगे, हमने ये कटिंग कर दी है बैक की, अब हम करेंगे फ्रंट की कटिंग। ये चीज़ देख लीजिए, ये देखो, ये देखिए, अब ये ऐसे आएगा। अब ये बिल्कुल भी सेटिंग से बैठेगा। ये देखिए, ये बिल्कुल सेट आएगा और इसका तीरा वगैरह भी बिल्कुल परफेक्ट। दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पूरे जोश और होश से काम कीजिए। आप भी कर सकते हैं, आप भी डिजाइनर बन सकते हैं और अच्छा अच्छा पीस बना सकते हैं, जैसा कि मैं हर बार बोलती हूँ। एक यूनिक सी चीज़ें अब हम लोग मिलकर बनाएंगे और मिलकर स्टिचिंग को एक बढ़ावा देंगे और आगे बढ़ते चले जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।